शीतला अष्टमी का त्यौहार कोई कोई लोग सप्तमी के दिन मनाते हैं और अग्रवाल मारवाड़ी लोगों के यहाँ तो शायद वार देखा जाता है, जो भी होली के पहला वार अच्छा दिन पड़ता है, जैसे सोमवार है, शुक्रवार है, बुधवार है, तो ये पड़ते हैं तो उसमें ये लोग पूज लेते हैं। लेकिन अधिकतर लोग सप्तमी अष्टमी के दिन मनाते हैं, जिसे बसौड़ा अष्टमी भी कहते हैं। basauda ashtmi में एक दिन पहले सारा खाना पीना खाने वाला बना लिया जाता है और दूसरे दिन basauda ashtmi के दिन वही शीतल खाना मतलब ठंडा खाना खाया जाता है और उस दिन घर में गर्म खाना नहीं बनता है। तो चलिए ये हुआ शीतला अष्टमी की की पूजा वगैरह। तो अब शीतला माता की आज हम कथा सुनाएंगे। एक बार शीतला माता ने सोचा, चलो आज देखूं कि धरती पर मेरी पूजा कौन करता है, कौन मुझे मानता है। यही सोचकर शीतला माता धरती पर राजस्थान के डुंगरी गांव में आई और देखा इस गांव में मेरा मंदिर भी नहीं है, ना मेरी पूजा है। माता शीतला गांव के गलियों में घूम रही थी, तभी एक मकान के ऊपर से किसी ने चावल का उबला पानी यानी माड़ फेंक दिया। वह उबलता पानी शीतला माता के ऊपर गिरा, जिसमें शीतला माता के शरीर में छाले पड़ गए, फफोले पड़ गए। शीतला माता के पूरे शरीर में जलन होने लगी। शीतला माता गांव में इधर उधर भाग के चिल्लाने लगी, अरे मैं जल गई, मेरा शरीर तप रहा है और जल रहा है, कोई मेरी मदद करो। लेकिन उस गांव में किसी ने शीतला माता की मदद नहीं करी। वहीं अपने घर के बाहर एक कुम्हारन महिला बैठी थी। वो कुम्हारन ने देखा, अरे ये बूढ़ी माता तो बहुत जल गई है, इसके पूरे शरीर में तपन है, इसके पूरे शरीर में छाले फफोले पड़ रहे हैं, ये तपन सहन नहीं कर पा रही। तब उस कुम्हार ने कहा, माँ तू यहाँ आकर बैठ जा, मैं तेरे शरीर के ऊपर ठंडा पानी डालता हूँ। कुम्हारन ने उस बूढ़ी माई पर खूब ठंडा पानी डाला और बोली, हे माँ, मेरे घर में रात के बिना बनी हुई रबड़ी रखी है, थोड़ा दही भी है, तू दही रबड़ी खा ले। जब बूढ़ी माई ने ठंडी ज्वार के आटे की राबड़ी और दही खाया तो उसके शरीर को ठंडक मिली। तब उस कुम्हारन ने कहा, आ माँ बैठ जा, मेरे तेरे सिर के बाल बिखरे हैं, ला मैं ते, तेरी चोटी गूंथ देती हूँ। और कुम्हारन माई के चोटी गूंथने हेतु कंघी कागसी बालों में करती रही। अचानक कुम्हारन की नज़र उस बूढ़ी माई के सिर के पीछे पड़ी। कुम्हारन ने देखा कि एक आंख वालों के अंदर बालों के अंदर छुपी है। यह देखकर वह कुम्हारन डर के मारे घबरा कर भागने लगी। तभी उस बूढ़ी माई ने कहा, रुक जा बेटी, तू डर मत, मैं कोई भूत प्रेत नहीं हूँ, मैं शीतला देवी हूँ। मैं तो इस धरती पर देखने आई हूँ कि मुझे कौन मानता है, कौन मेरी पूजा करता है। इतना कह माता चार भुजा वाली हीरे जवाहरात के आभूषण पहने, सिर पर स्वर्ण मुकुट धारण किए अपने असली रूप में प्रकट हो गई।
माता के दर्शन कर कुमारन सोचने लगी, अब मैं गरीब इस माता को कहाँ बिठाऊं? तब माता बोली, हे बेटी, तू किस सोच में पड़ गई है? तब उस कुम्हारन ने हाथ जोड़कर आंखों से आंसू बहते हुए कहा, मेरे घर तो चारों तरफ दरिद्रता है, बिखरी हुई है, मैं आपको कहाँ बिठाऊं? मेरे घर में न तो चौकी है न बैठने का आसन। तब <clears throat> शीतला माता प्रसन्न होकर उस कुम्हारन के घर पर खड़े हुए गत्थे पर बैठ गत्थे पर बैठ कर एक हाथ में झाड़ू दूसरे हाथ में डलिया लेकर कुम्हारन के घर की दरिद्रता को झाड़ कर डलिया में भर कर फेंक दिया। और उस कुम्हारन ने कहा, बेटी मैं तेरी सच्ची भक्ति से प्रसन्न हूँ, अब तुझे जो भी चाहिए मुझसे वर मांग ले। कुम्हारन ने हाथ जोड़कर कहा, माता मेरी इच्छा है अब आप इसी डुंगरी गांव में स्थापित होकर यहीं रहो और जिस प्रकार आपने आ, आ, मेरे घर की दरिद्रता को अपनी झाड़ू से साफ कर दिया किया, ऐसे ही आप को जो भी होली के बाद सप्तमी को भक्तिपूर्वक भाव से पूजा कर आपको ठंडा जल, दही व बासी ठंडा भोजन चढ़ाए, उसके घर की दरिद्रता को साफ करना, आपकी पूजा करने वाली नारी जाति को अखंड सुहाग रखना, उसकी गोद हमेशा भरी रखना। साथ ही जो पुरुष शीतला सप्तमी को नाई के यहाँ बाल ना कटवाए, धोबी के कपड़े धुलने न दे और पुरुष भी आप आप पर ठंडा जल चढ़कर नारियल फूल चढ़ाकर परिवार सहित ठंडा बासी भोजन करे, उसके काम धंधे व्यापार में कभी दरिद्रता ना लाए। तब माता बोली, यथास्तु बेटी, जो तूने वरदान मांगे हैं मैं सब तुझे देती हूँ। बेटी मुझे आशीर्वाद, मैं तुझे आशीर्वाद देती हूँ कि मेरी पूजा का मुख्य अधिकार इस धरती पर सिर्फ कुम्हार जाति का ही होगा। तभी उसी दिन से डुंगरी गांव में शीतला माता स्थापित हो गई और उस गांव का नाम ही हो गया शील की डुंगरी। शील की डुंगरी भारत का एकमात्र मुख्य मंदिर है। शीतला सप्तमी वहाँ बहुत विशाल मेला भरता है। इस कथा को पढ़ पढ़ने से घर की दरिद्रता का नाश होने के साथ सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। यह थी शीतला अष्टमी की पहली कथा। दोस्तों दूसरी कथा मैं दूसरी वीडियो बनाऊंगी। आपको वीडियो अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए अगली वीडियो मिलते हैं। राधे राधे।